नमस्कार दोस्तों मैं इब्राहेम बहुत बोश्वागत करता हूँ टेक्निकल एक्सप्रिस के इस नई एपिसोड में आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अक्सर हम जो है स्मार्टफोन खरिकता समय देखते हैं कि आज जिए वह भी स्मार्टफोन आये वो सारे स्मार्टफ आज के लो रेंज के स्मार्टफोन से तो हमें समझ में आता कि डूड़ी या 2.5 या 3D ग्लासे में डिफ्रेंस इस क्या है तो आज मैं इसी इसी ग्लासे के बारें बात करने वाला हम चले शुरू करते हैं दोस्तों जो टूड़ी ग्लासे से एक नॉर्मल ग्लासे जो हम हर नॉर्मल डिस्प्ले तर रही है तो लेकिन जो है साइड से जो यूज करने मिलता है जैसे कि कोई स्लाइड वागर जो हमें स्मार्टफोन यूज करने मिलता है जो आज के स्मार्टफोन में उस टैम पे जो है यूज करने है थोड़ा सा दिक्कत होती थी तो जो है 2.5D ग लेकिन 2.5D classes जो है side का थोड़ा सा bend हो गया है, जिसके वो जीसे आप display के side से भी slide वगर जो भी यूज़ करते हो आप असानी से यूज़ कर सकते हो, और जिससे आपको mobile का handling वगर जो भी वगर वगर भी जो है एकदम आसाने से यूज़ कर सकते हो और 2D Glasses में आप जब डिस्प्ले को एकदम से जो है जब बाजू से देखते हो तो देखने ही पाते हैं तो इसमें काफी आद तक जो है काफी अलग है इसमें जो है उपर और नीचे और सारे तरफ बेंड होता है डिस्प्ले जैसे कि आप देख सकते हो सब्सक्राइब जो है इसली यूज़ कर सकते हो फिलालगी इस वीडियो में इतना है उम्मीद करते हो आप इस वीडियो आपको पसंद आए होगा आपके मन में सवाल है सुचा होगा तो नीचे कमेंट करना मत पूलिएगा वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा और चैनल को आप तक सब्सक्राइब नहीं किया होग सब्सक्राइब जरूर कीजेगा क्योंकि रोजना आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकिया आते रहता हो फिलालगी इतना है दोस्तों फिर मिलता हो नए एपिसोड